तो हाज की इस वीड़ो में हम बात करने वाले कई सारे सुपर हेरो मुवीज एंड सीरीज से रिल टिट अपडेट्स के बार में तो चले इस वीड़ो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं वो अपडेट्स क्या हैं फिर हमारा next update निकल करा रहे है Marvel के animated series X-Men 97 को लेकर तो इस series के कुछ new look reveal हुए है जितने आप screen पर देख सकते हो तो हमारा next update निकल करा रहे है DC को लेकर तो recently ये news निकल कराई है कि जो DC है वो Batman और Superman को public domain बना देगा 2035 और 2034 में इसका मतलब है कि Batman और Superman के उपर कोई भी movie बना सकता है लेकिन जो DC है उसने Batman और Superman के लोगो को trademark किया हुआ है यानि कि अगर कोई भी Batman और Superman के उपर अगर movie बनाता है तो Batman और Superman के लोगो को वो लोग use नहीं कर सकते उस movie में और सिर्फ Batman और Superman ही नहीं बलकि Wonder Woman और Joker जैसे characters को भी DC public domain बना देगी 2036 और 2037 में फिर हमारा next update निकल करा रहा है Marvel की Daredevil Bond Again सिरीज को लेकर तो recently एक rumor निकल करा है कि जो Daredevil Bond Again की सिरीज है उसमें हमें White Tiger नजर आ सकती है फिर हमारा next update निकल करा रहा है Madam Web Movie को लेकर तो recently Madam Web की कुछ नए character posters रिलीज किया गया है जरने आप screen पर देख सकते हो फिर हमारा next एक और update निकल करा रहा है Madam Web की post credit scene को लेकर तो recently एक rumor निकल करा है कि जो Madam Web Movie का post credit scene है उसे movie से remove कर दिया गया है लेकिन movie से इसके post credit scene को हटा देने का को reason reveal नहीं किया गया है और वैसे भी ये सिर्फ rumor है इसे officially confirm नहीं किया गया है I hope कि आज कर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद है तो please इस वीडियो को like कर दीजेगा और अगर चैनल पढ़नी हो तो चैनल को subscribe कर दीजेगा मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए bye